इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी। जी सिन टैबलेट एक एंटीबायोटिक है, जिसे बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण के इलाज में इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल मूत्र मार्ग, नाक, गले, त्वचा और सॉफ्ट टिश्यूज और फेफड़ों, यानी कि न्यूमोनिया के इन्फेक्शंस में भी किया जाता है। यह काजाटिव सूक्ष्मजीवों की अधिक वृद्धि को रोककर इन्फेक्शन का इलाज करता है। जी सिन टैबलेट का इस्तेमाल आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार किया जाना चाहिए। इसे खाने के साथ या उसके बिना लिया जा सकता है। अच्छा होगा कि एक तय समय पर इसे लें। किसी भी खुराक को छोड़ने से बचें और इलाज का पूरा कोर्स पूरा करें, भले ही आपको बेहतर महसूस हो रहा हो। छूट गई डोज की भरपाई के लिए दो डोज साथ में न लें। योजना के अनुसार अगली खुराक लें। इस दवा के साइड इफ़ेक्ट के रूप में आपको रैश, उल्टी, सिर दर्द, चक्कर आना, पेट में दर्द और मिचली आना हो सकता है। ये आमतौर पर अस्थायी होते हैं और अपने आप ठीक हो जाते हैं, लेकिन अगर बने रहते हैं या आपको लंबी अवधि तक परेशान करता है तो कृपया अपने डॉक्टर से परामर्श लें। डायरिया एक साइड इफ़ेक्ट के रूप में भी हो सकता है, लेकिन दवा का कोर्स पूरा पर यह बंद हो जाना चाहिए। अगर यह बंद नहीं होता या अगर आपके मल में ब्लड आता है तो अपने डॉक्टर को बताएँ। अगर आपको इस दवा की किसी सामग्री से कोई एलर्जी है तो आपको इसका सेवन नहीं करना चाहिए। यह दवा लेते समय किडनी संबंधी समस्याओं वाले लोगों को विशेष ध्यान रखना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।